जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, नमस्कार। तो बच्चों, NEET 2024 खत्म, NEET 2025 को नए सिरे से, नए जोश से, नए उमंग से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। और इसके लिए बच्चों एक नई, एक बहुत IMPORTANT INFORMATION आप सबके लिए है। आप सब हमारे चैनल पे इतने सारे सिलेक्शन के वीडियो देख रहे हैं, क्या लगता है आपको ऐसे ही हो जाता है? बेटा एक परफेक्ट स्ट्रेटजी होती है। हर बार हम भी कुछ नया सीखते हैं, नया इंप्लीमेंट करते हैं और जिसका रिजल्ट होता है कि इतने सारे बच्चे सफल होकर अपने कॉलेज में जा रहे हैं। मेरे प्यारे बच्चों, एक बहुत IMPORTANT INFORMATION है NEET 2025 के लिए। एक चीज तो बच्चों आपको दिखा दें कि एक क्वेश्चन गलत और एक क्वेश्चन सही होने से क्या फर्क पड़ता है। यहां पर देखिए, अगर एक बच्चे ने एक सवाल गलत कर दिया तो उसके 655 से 650 हो जाते हैं, सही कर दिया तो 655 हो जाते हैं। और इस रेंज में बच्चों 5132 बच्चे हैं। ये लिस्ट है, आप इसको देख सकते हैं। तो 5132 बच्चों का मतलब समझ रहे हैं ना, कितने जीएमसी खत्म हो गए इंडिया के। अब एक क्वेश्चन सही, एक क्वेश्चन गलत, बहुत बेटा डिफरेंस क्रिएट कर रहा है। और ये केवल पढ़ाई से नहीं होगी, इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और मल्टीपल टेस्ट देने पड़ेंगे, खूब देना पड़ेगा। और ये भी नहीं करना पड़ेगा पीडीएफ ले लिया घर में बैठ के दे दिया, नहीं, आपको उसी माहौल में टेस्ट देना पड़ेगा। और इसीलिए बच्चों बहुत सारे टेस्ट सेंटर हमने स्टार्ट किए जिसका हमें बहुत पॉजिटिव रिजल्ट मिल रहा है। और वो भी 3 घंटे आपको पेपर देना होगा उसी कंडीशन में जिस कंडीशन में NEET का पेपर होता है विदाउट एसी। अगर आप घर में कुरियर से आपने पेपर मंगवाया बच्चों, तो आप बिल्कुल उसी कंडीशन में फैन में बैठ के 2 से 5 पेपर देंगे, एसी में नहीं देंगे। एक बात। दूसरी बात बच्चों, एक और आपको इंटरेस्टिंग चीज बता दें अब कि यहां पर देखिए 655 स्कोर पर 1290 बच्चे हैं। अब क्वेश्चन है कि 1290 बच्चे हैं एक ही स्कोर पर, तो किसको अच्छा कॉलेज मिलेगा किसको खराब मिलेगा, ये बेटा डिपेंड करेगा बायो के मार्क्स के आधार पर। आपको पता है क्राइटेरिया उनका ये है कि पहले बायो फिर केमिस्ट्री फिर फिजिक्स। अब एक क्वेश्चन ये है कि हम बायो में कैसे अच्छा स्कोर करें। इसके लिए मेरे प्यारे बच्चों आप सबके लिए टीम New Light क्या करने जा रही है जरा सा ये देख लीजिए। हमने बेटा बिल्कुल एकदम एक एक हेडिंग से एनसीईआरटी में आपको बना के दे दिया। देखिए कितनी बार सवाल पूछा गया, किंगडम मोनेरा से कितनी बार सवाल पूछा गया, आर्की बैक्टीरिया से कितनी बार सवाल पूछा गया। बच्चों पूरी टीम लगा के बहुत मेहनत से ये काम किया गया। आप इसको वेरीफाई करिएगा। You bacteria से माइकोप्लाज्मा, चेरसोफाइट, प्रोटोजोआ, किंगडम फंजाई, यहां पर देखिए वायरस, वायरॉइड, लाइकेन, इतनी बार सवाल पूछे गए। सबसे पहले तो आपको ये काम करना पड़ेगा कि आपकी एनसीईआरटी की बुक में हमने बायो अलर्ट दिया है कि कौन सा हेडिंग इंपॉर्टेंट है।
बहुत ध्यान से इसको देखना पड़ेगा और उसको एक बार, दो बार, दस बार, बीस बार, और घर में पढ़ने से काम नहीं चलेगा बाबू, आपको उस पर क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी। कल बच्चों हमने आठ घंटे बहुत अच्छे से NEET 2024 का पेपर एनालाइज किया और ये देखा सारा का सारा सवाल प्रीवियस पीवाईक्यू के ऊपर बेस्ड है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के ऊपर बेस्ड है। इसलिए जब भी कोई चैप्टर पढ़ेंगे बायो का तो पहले उसका पीवाईक्यू देखेंगे और साथ में एनटीए का सिलेबस लगाकर ये मत कर लेना कि तुम दो कोई पेपर लगा रहे हो और उसमें जो एनटीए के सिलेबस में नहीं है वो भी लगा रहे हो, फिर ये गलती हो जाएगी। ये सब छांट के पीवाईक्यू की बुक बनाने जा रहे हैं और उसमें केवल उन टॉपिक के क्वेश्चन जो टॉपिक अब एनटीए में हैं, जो नहीं है उनको नहीं देखना है। ये मत करना कि अंधे हो के 20 साल के पीवाईक्यू लगा रहे हो और जो कोर्स में नहीं उसको भी लगा रहे हो, ये गलती हो जाएगी। तो ये बच्चों हम छांट के आपको देने वाले और इसकी प्रैक्टिस भी निकाल के कराने वाले। और मैंने जब पेपर देखा तो मैं, मुझे तो लगा कि भाई नीट में सिलेक्शन कितना आसान है और 40 साल से बच्चों यही काम कर रहे हैं और फिर भी देख रहे हैं कि हमें अभी कितना सीखने की जरूरत है ताकि आपका काम आसान हो। अब बच्चा देखो ये पैराग्राफ होगा इस बार और इस पैराग्राफ को पूरा हम पढ़ाएंगे और साथ में इसके ऊपर क्वेश्चन कराएंगे। फिर यहाँ पर ये पूरा पैराग्राफ कराएंगे, फिर इसके ऊपर क्वेश्चन कराएंगे, फिर ये पैराग्राफ पे क्वेश्चन हो गया, फिर यहाँ पर ये पूरा पैराग्राफ आपको समझाएंगे, फिर इसके बाद क्वेश्चन कराएंगे, फिर ये पूरा पैराग्राफ होगा, फिर ये क्वेश्चन कराएंगे, फिर ये पूरा पैराग्राफ होगा, फिर इसके ऊपर क्वेश्चन होगा, फिर ये पूरा पैराग्राफ एक्सप्लेन करेंगे, इसके बाद क्वेश्चन होगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में कराएंगे, बिल्कुल चिंता मत करिएगा, क्योंकि बच्चों मेरा भी मिशन है कि कम से कम हमारे सब्जेक्ट में आपके सैकड़ों बच्चों के नंबर 355, 360 आए और हर हाल में आएंगे। और इसके लिए जूम पर आपकी मेंटरशिप प्रोग्राम भी शुरू करेंगे। क्या पढ़ो इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्या छोड़ो और कितनी बार पढ़ो और कैसे प्रैक्टिस करो। बच्चों एनसीईआरटी में बहुत सारी हिडन लाइंस हैं जो पढ़ते कुछ और हो, मतलब कुछ और निकलता है, फिर पेपर में गलत हो जाता है। इन लाइन की भी हम आपको लिस्ट बना के देने वाले हैं कहां कहां से गलतियां होती हैं। अब आपके कमेंट का इंतजार रहेगा कि आप कमेंट करिए, हम आपको फटाफट ये कराते हैं। और ये कराने के बाद आपकी यूनिट वाइज बायो टेस्ट शुरू, सीरीज शुरू होने वाले, होने जा रही है एनसीईआरटी 1 से। पहले में होगा living world, biological, plant kingdom, animal kingdom, और उसके पहले हम आपको यूट्यूब पर ये पूरा करेंगे, पूरा करवाएंगे हर हाल में, क्योंकि मेरी भी जिद है कि आपका बायो की वजह से आपकी मेरिट खराब ना हो, बायो की वजह से आपकी रैंक खराब ना हो, क्योंकि मैंने आपको दिखा दिया कि सेम नंबर में हजार हजार बच्चे हैं और हजार बच्चों का मतलब 10 जीएमसी खत्म होता बच्चों, और वो बहुत ही तकलीफ की बात होगी जब आपके बराबर पाने वाला नंबर एक बच्चे को कॉलेज मिलेगा, दूसरे को नहीं मिलेगा। बेटा हम बच्चों की बहुत क्लोज रखते हैं, दुख दर्द उनका देखते हैं, उसी नंबर पे एक बच्चे को कॉलेज मिल रहा है, नहीं मिल रहा, बहुत तकलीफ होती है। तो दो चीजें हमने इस बार एडाप्ट करी। नंबर वन, बच्चों को ओल्ड एनसीईआरटी पढ़ने नहीं देंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के नंबर जो 653 हो सकते थे उससे बच्चों पाँच नंबर उनके कम हो गए, जिसकी वजह से उनको कॉलेज नहीं मिलने जा रहा है। तो मुझे तो पुरानी एनसीईआरटी की तरफ अब देखने का भी मन नहीं करता, केवल नई एनसीईआरटी और जो चीज़ें पुरानी एनसीईआरटी से पढ़ना, केवल इतना। गलती मत करिएगा भैया, पिज्जा बर्गर जो खाते हो उसको छोड़ दो एक दिन के लिए और खूब अच्छे से खरीदो नई एनसीईआरटी, नई जर्नी शुरू करो, कॉलेज मिल जाएगा। क्योंकि मैंने आपको बोला था ना, आपको स्केलर क्वांटिटी की तरह काम नहीं करना है, वेक्टर की तरह काम करना है। मैग्नीट्यूड के साथ डायरेक्शन बहुत ज़्यादा जरूरी है। और फिर से एक बार हर वीडियो में बोलेंगे, इसमें बोल रहे हैं, एनटीए का सिलेबस अच्छे से लगा लीजिए। अब आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। देखिए बच्चों, इसी तरह से हमने आपका लिविंग वर्ल्ड का भी बना लिया है। पिछली बार भी बच्चों हमने ये काम कराया था हॉट स्पॉट का, आप मिला लेना उससे कितने क्वेश्चन आए थे। देखिए लिविंग वर्ल्ड, तो यूबीटी शुरू होने से पहले ये बच्चों हम आपके साथ काम करने वाले हैं कि एक एक यूनिट का पूरा हॉट स्पॉट आपको हर हाल में कराने वाले हैं। और पेपर भी हम कोशिश करेंगे कि इन हॉट स्पॉट पेजेस से बने, ताकि आपके जो इंपॉर्टेंट लाइन्स है उसकी प्रैक्टिस अच्छे से हो। आप सिर्फ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए नोटिफिकेशन के लिए, और कल से बच्चों ये हॉट स्पॉट सीरीज शुरू होने जा रही है। उम्मीद है आपको इसका पूरा फायदा मिलेगा। हम आपकी एनसीईआरटी की बुक में भी कुछ लाइनें कटवा देंगे जहां से न क्वेश्चन बने हैं न बनेंगे। और बहुत जल्दी सारे पुराने पीवाईक्यू जिसमें केवल वो टॉपिक जो अब एनटीए में है उनके क्वेश्चन को निकालकर हम आपको एक आ, सेशन भी कराएंगे और आपको बुकलेट भी देंगे। Thank you so much बच्चों फॉर वाचिंग द वीडियो. मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। बी पॉजिटिव। आपके कमेंट का इंतजार रहेगा कि ये हॉट स्पॉट सीरीज यूट्यूब पे शुरू की जाए कि नहीं, और साथ में आप इसका टाइमिंग भी लिखिएगा, उस टाइम पे ये सीरीज शुरू होगी और ये कंटिन्यू रहेगी। इसके बाद बच्चों फिजिक्स में जिन फार्मूले पे सवाल आया है वो भी कराएंगे और केमिस्ट्री में भी कराएंगे। चिंता बिल्कुल मत करिए। जब आप सेलेक्ट होते हैं, मिठाई लेके आते हैं, वीडियो बनाते हैं, बहुत खुशी होती है। तो NEET 2024 तो खत्म, अब NEET 2025 में क्या होगा? आप सब बच्चों का साथ चाहिए, आप बच्चों का हौसला चाहिए, धैर्य चाहिए, और कोई कुछ भी कहे उस पर विश्वास, उस पर भरोसा मत करिए। तो बच्चों सफलता नहीं मिली, बहुत लोग कुछ बोल रहे होंगे, निश्चित रूप से आप अकेले होंगे। इस अकेलेपन की जर्नी में न्यू टीम New Light आपके साथ में है और यूट्यूब पर ये सेशन बहुत अच्छे से, बहुत जोरदार तरीके से होगा। आपको जरूर कुछ बच्चे मिले होंगे जिन्होंने New Light से जुड़कर अपने सपनों को साकार किया, और अगला नंबर आपका है। विश्वास करिएगा, बी पॉजिटिव, मूव फॉरवर्ड, कोई भी निगेटिव थॉट मत आने दीजिए। Thank you so much. जय हिंद।